नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, मालदीव से एक बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक खबर आ रही है। खबर यह है कि मालदीव की संसद में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो हैं, उन्होंने आपस में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा किया है। लड़ाई झगड़ा भी ऐसा किया है जैसे कि छोटे बच्चे लड़ाई करते हैं, लात घूँसे चले हों। इतनी ज़्यादा बुरी तरीके से लड़ाई हुई है कि कई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को एंबुलेंस तक से ले जाना पड़ा है, वो हॉस्पिटलाइज्ड हैं। मामला क्या है, आइए पूरा विस्तार से बताता हूँ। दोस्तों, मालदीव में जो इलेक्शन सिस्टम है वो राष्ट्रपति के चुनाव जैसे अमेरिका में होते हैं वैसा सिस्टम है कि पहले राष्ट्रपति का चुनाव होता है और उसके बाद में मेंबर्स का। दोनों की जो टाइमिंग होती है वो पाँच-पाँच साल के लिए होती है। तो इससे पहले जब चुनाव हुआ था 2019 में, 19 के बाद 2023 में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव हुआ था। बता दें कि मालदीव की पार्लियामेंट को मजलिस बोलते हैं और इसका जो 2023 में चुनाव हुआ था, इसमें भी ऐसा होता है कि पहले सारे कैंडिडेट चुनाव लड़ते हैं और उसमें किसी को भी 50% से ज़्यादा वोट मिल जाते हैं वो वहाँ का राष्ट्रपति हो जाता है। और अगर उसको 50% से ज़्यादा वोट नहीं मिले तो स्टार्टिंग में जो दो सबसे ज़्यादा वोट पाने वाले पर्सन होते हैं उन दोनों में फिर से इलेक्शन कराया जाता है दोबारा। अब दो लोग फाइट करते हैं इलेक्शन और उसमें से जिसको ज़्यादा वोट मिल जाते हैं 50% से ज़्यादा ही मिलेंगे, तो उसे वहाँ का राष्ट्रपति हो जाता है वो। यह तो है राष्ट्रपति के इलेक्शन का प्रोसेस। फिर राष्ट्रपति जो बन जाते हैं वो अब अपनी कैबिनेट फॉर्म करते हैं। जैसे कि भारत में नरेंद्र मोदी, मोदी जी हैं, इन्होंने अपनी कैबिनेट को फॉर्म किया है प्रधानमंत्री बनने के बाद। ऐसे ही राष्ट्रपति मालदीव में भी अपने कैबिनेट को फॉर्म करते हैं। लेकिन वहाँ पे कैबिनेट फॉर्म करने के लिए सबसे पहले कि पार्लियामेंट के अंदर मेंबर से अप्रूवल लेनी पड़ती है और वो तभी फॉर्म हो, हो सकती है। इस केस में मालदीव में जो इनके राष्ट्रपति हैं मोहम्मद मुइज़्ज़ू, इन्होंने अप्रूवल लेने के लिए पार्लियामेंट में एक सेशन बुलाया हुआ था, जिसमें कल वोटिंग होनी थी संडे को, वही करीब एक, एक बजे से डेढ़ बजे के आसपास का समय। अब बता दें कि इनकी पार्लियामेंट में जो मेजोरिटी है वो विपक्ष के पास है, उनके पास 60 सीटें हैं लगभग। और जो मोहम्मद मुइज़्ज़ू की पार्टी है वो अभी जो सत्ता पक्ष है उनके पास करीब 20 सीट्स हैं।
और मोहम्मद मुइज़्ज़ू का कहना वो था कि ये अपनी कैबिनेट में 22 मंत्रियों, मंत्री बनाना चाहते हैं। तो इनको 22 मेंबर्स का अप्रूवल चाहिए था अपने फेवर में। पर जो अपोजिशन पार्टी है, वो 22 लोगों के लिए अप्रूवल नहीं दे रही थी। उन्होंने 18 लोगों के लिए अप्रूवल दे दी। चार लोगों को अप्रूवल देने से उन्हें इस, उन लोगों ने इसलिए मना कर दिया क्योंकि उनको चार लोग देश के लिए ठीक नहीं लग रहे थे। उन्होंने कहा ये देश के हित में नहीं होगा, इसलिए वो अप्रूवल नहीं दे रहे थे। यही मेन कारण है वहाँ पे लड़ाई शुरू हो जाने का। 18 पर तो सहमति बन गई थी और वो जो चार लोगों पे सहमति नहीं बन पा रही थी, बस फिर ऐसी लड़ाई झगड़ा हुआ कि पूरे मालदीव को शर्मसार होना पड़ा पूरी दुनिया के सामने। दोस्तों, किसी भी सभ्य समाज में लड़ाई झगड़ा, लड़ाई झगड़े के लिए कोई भी जगह नहीं हो सकती है। तो ये मालदीव से जो भी खबर आ रही है बहुत ही शर्मनाक है। उम्मीद करूंगा आगे ऐसा कभी ना हो। दोस्तों, इसमें इससे जुड़ी हुई कोई भी डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।